Hello everyone, welcome back again to B S P pharmacy version two point o. मेरा नाम है पुनीत राजपूत और आप लोग प्यार से मुझे Punit Sir बुलाते हैं। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि semester exam अब आप लोगों के सर पर आ चुके हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के एग्जाम ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के एग्जाम विद इन पच्चीस या बीस डेज में स्टार्ट होने वाले हैं। तो अब लास्ट टाइम में स्टूडेंट्स को किन चीजों पर फोकस रखना है, आप लोगों ने आज की वीडियो का टाइटल देख लिया होगा, क्या है कि how to write copy in semester exam. आप semester exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर किसी भी प्रकार के आप लोग कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें रिटर्न में कुछ ना कुछ चीजें लिखी जाती है, है ना, लाइक आप बोर्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं फिर semester exam की। ओवरऑल इंडिया के सभी स्टूडेंट्स के लिए वीडियो होने वाला है, तो आप लोग ये ना समझे कि इसी मेरे ये यूनिवर्सिटी है, मेरी ये यूनिवर्सिटी है तो मैं इसको पढ़ूंगा नहीं पढ़ूंगा, ये आपके लिए भी बेटा इंपॉर्टेंट है। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम लोगों का एग्जाम में क्या है कि बड़े बड़े क्वेश्चंस आते हैं और टाइमिंग रहती है मात्र तीन घंटे या फिर तीन घंटे पंद्रह मिनट, जिनमें से पंद्रह मिनट हमारे पास में पेपर को स्टडी करने के लिए होती है। तो सबसे पहला तो मेरा आप लोगों को यही सजेशन रहेगा कि आप लोग जो वो पंद्रह मिनट आपको पेपर रीड करने के लिए मिलती है या फिर कॉपी की एंट्री फिल करने के लिए मिलती है, तो पंद्रह मिनट आप अच्छे से अपना पेपर पढ़ें। उसमें पहले से ही हल्का हल्का डॉट से मार्क कर ले कि आपको ये क्वेश्चंस अच्छे से आते हैं। एग्जाम में अक्सर होता क्या है कि स्टूडेंट को लगता है कि उससे चार क्वेश्चन आ रहे हैं और दो क्वेश्चन नहीं आ रहे, तो वो पैनिक हो जाता है कि मुझसे दो क्वेश्चन नहीं आ रहे। अगर जो आप बेटा पॉजिटिव साइड देखो तो आपसे अभी चार क्वेश्चन बन रहे हैं, तो पहले उन चार क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो, वरना होता क्या है कि आप उन चार क्वेश्चनों को स्किप कर देते हो उन दो क्वेश्चनों के चक्कर में कि ये दो क्वेश्चन नहीं आ रहे, वो चार क्वेश्चन भी दिमाग से निकलते रहते हैं टेंशन की वजह से। तो ये चीजें आप लोगों को नहीं करनी, उसको किसी और वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आपको क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। आज का हमारा मेन टारगेट है कि कॉपी कैसे लिखनी है आपको semester exam में। यहाँ पर एकेटी यूनिवर्सिटी लिखा है, बट ये आप लोगों के लिए सभी यूनिवर्सिटीज के लिए चीज होने वाली है। जो मैं आप लोगों को कुछ टिप्स आज बताने वाला हूँ, टॉप थ्री टिप्स के बारे में हम लोग आज बात करेंगे। इन तीनों टिप्स को जो टॉपर स्टूडेंट्स हैं, जो टॉपर हैं, वो भी इन टिप्स को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला टिप जो आप लोगों के लिए होने वाला है बेटा क्या है कि आप लोगों को अपनी कॉपी को क्या है अच्छी राइटिंग में और अट्रैक्टिव तरीके से लिखना है। अच्छी राइटिंग और अट्रैक्टिव तरीके से मतलब क्या है कि आपका जो रिजल्ट आता है उसमें पैंतीस से चालीस परसेंट आपका राइटिंग का भी रोल रहता है, क्योंकि कि जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक कर रहा है, जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक कर रहा है उसके पास में इतना टाइम नहीं रहता कि वो आपको हर एक वर्ड को जस्टिफाई कर पाए या फिर हर एक वर्ड को आपके रीड करे।
बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा सोचते हैं कि मैं is are am was were English है डिफिकल्ट ऐसा वैसा, ऐसा कुछ नहीं होता बेटा। यहाँ पर आपको परफेक्ट टेंस या फिर ऐसा कुछ बनाने की जरूरत नहीं है। आपसे अगर जो थोड़ी बहुत भी इंग्लिश आती है then you are a very good student. आप लोगों को जस्ट अपनी कॉपी में चीजों को लिखना है। तो किसी भी एग्जामिनर के पास में इतना इनफ टाइम नहीं रहता है कि उसको वो हर एक टॉपिक या फिर हर एक लाइन को आपकी रीड करे। दूसरी चीज आप लोगों की जो एग्जाम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है वो क्या है बेटा, आपका टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट कि ऐसा होता है कि कभी कभी कुछ स्टूडेंट्स ऐसा कर देते हैं कि एक ही क्वेश्चन में लगे हुए हैं जिसमें उनका एक से डेढ़ घंटा चला गया, अब बचे कुछ क्वेश्चंस को करने के लिए टाइम ही नहीं बचा। तो आपको पर्टिकुलर हर एक क्वेश्चन के लिए टाइम मैनेजमेंट करते हुए चलना है। टाइम मैनेजमेंट के ऊपर अगर जो आप लोगों को एक वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन सॉरी कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा, उस पर एक वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। चलिए तो अब हम लोग जो मेन तीन टिप्स हैं उनके बारे में बात करते हैं आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। टिप नंबर वन जो आप लोगों के लिए होने वाली है वो क्या है बेटा आप लोगों के लिए कि three page of start are written very well, which questions is best way to start. क्या बोला गया यहाँ पर, जो आपके स्टार्टिंग के तीन से चार पेजेस रहते हैं या फिर स्टार्टिंग के दो या तीन क्वेश्चंस जो आप अटेम्प्ट करोगे वो इतने अच्छे अटेम्प्ट आपके होने चाहिए कि आपकी कॉपी को देख करके एग्जामिनर एक तरीके से उसका माइंडसेट ऐसा हो जाए कि बच्चे ने अच्छी ही कॉपी लिखी हो। क्योंकि आप लोगों को एग्जामिनर को ये दर्शाना है, दिखाना है कि भाई मैंने अच्छे से लिखा हुआ है। तो वही चीज यहाँ पर है कि आप लोगों को क्या है, अपनी कॉपी की स्टार्टिंग क्या करनी है बेटा, अच्छे से करनी है, है ना। आपको क्या है, अच्छे से अपनी स्टार्टिंग करनी है कॉपी की। तो इसी वजह से एक लाइन बोली गई है क्या कि first impression is last impression. जैसा आप पहले टाइम दिखोगे लास्ट तक वैसा ही दिखते रहोगे। आपका फर्स्ट सेमेस्टर है अगर जो, तो बेटा आप अगर जो फर्स्ट सेमेस्टर में टॉपर बन जाओगे तो चाहे सेकंड सेमेस्टर में कोई और टॉप करे या थर्ड सेमेस्टर में कोई और टॉप करे, बट आपकी छवि फिर चार साल एक अलग ही बनी रहेगी, क्योंकि first impression is the last impression, ये चीज याद रखिएगा। चलिए टिप नंबर टू के बारे में बात करते हैं। तो टिप नंबर टू क्या है बेटा, आपको अपनी कॉपी में ज्यादा कटिंग नहीं करनी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि स्पेलिंग गलत लिख गए, पूरा कट कर दिया, है ना। अगर जो आप थोड़ा बहुत कुछ कटिंग कर भी रहे हैं तो जस्ट एक उस पर आप पेन बिल्कुल मिडिल से आप क्या है उसके ऊपर कवर अप करने के लिए कर सकते हैं, अदरवाइज ऐसे पूरा पूरा गुचड़ बुल्लू टाइप मत कीजिएगा। इसी में आप लोगों को क्या है, if someone goes wrong he she leave it like that because no one read spelling. यही बात मैं आप लोगों को बोल रहा था कि आप लोग क्या है बेटा, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, बेटा आप लोग क्या कर सकते हो, अगर जब आपकी कोई स्पेलिंग गलत हो गई तो एक आधी स्पेलिंग गलत हो गई तो वो चल जाती है, उसको भी गलत काटने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। और अगर जो आपको लग भी रहा है गलत काटना तो उसको जस्ट एक उस पर पेन आप क्या है उसको कवर अप करने के लिए आप उसके ऊपर पेन को स्क्रैच कर सकते हो। उसके बाद में आप क्या बेटा अपना उसकी राइट स्पेलिंग लिख सकते हो। ऐसे बिल्कुल उसको कट करना या फिर व्हाइटनर का यूज करना ये कोई भी अच्छी बात नहीं है, और व्हाइटनर का यूज आप एग्जाम में कीजिएगा भी मत। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, यानी कि जो टिप नंबर थ्री जो आप लोगों के लिए रहेगी वो क्या है बच्चे आप लोगों के लिए कि impress by writing, do not leave page blank, examiner get thirty to forty rupees for checking. क्या बोला गया बेटा यहाँ पर कि आप लोगों को क्या है अपनी राइटिंग पर फोकस करना, जो भी मैंने स्टार्टिंग में वीडियो के आप लोगों को बताया, राइटिंग पर आप लोग फोकस कीजिए। और इससे आपको क्या होगा बेटा, राइटिंग पर अगर जो आप लोग फोकस करते हैं तो आपका क्या है कि इंप्रेशन अच्छा जाएगा। प्लस दूसरी चीज क्या है कि आप लोगों को पेजेस जितना कम से कम हो सके उतना ब्लैंक छोड़ने हैं। मतलब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे करते हैं, ऊपर की चार लाइन ब्लैंक छोड़ दी, नीचे की चार लाइन ब्लैंक छोड़ दी पेपर की, और अगले पेज पर लिखना स्टार्ट कर दिया। वो अच्छी बात नहीं है, वो अच्छी चीज भी नहीं है। वो ऐसा दर्शाता है या फिर इम्पैक्ट करता है एग्जामिनर के माइंड में कि बच्चे ने खाली कॉपी भरने के प्रोस्पेक्टस से लिखा हुआ है। वहीं अगर जो आप उस कॉपी को इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हो कि आपने कॉपी भी फिल की हुई है, प्लस आपने आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर रहे हो कि आपने परफेक्टली आंसर लिखा है, तो वो भी बेटा कॉपी लिखना भी एक अलग प्रकार की कला होती है। तो इन टिप्स को आप लोगों को फॉलो जरूर कीजिएगा, और इन टिप्स को जानने के बाद में आप लोगों को कैसा लगा ये भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। कुछ आप लोगों को कुछ अदर सजेशन की अगर जो आप लोगों को जरूरत है तो वो भी आप जरूर कमेंट करके बता सकते हैं बेटा, क्योंकि कि bsp pharmacy आप लोगों के साथ में है। इसी वजह से बोला जाता है कि bsp pharmacy है साथ तो डरने की है क्या बात। इसीलिए bsp pharmacy आप लोगों के लिए लेकर के आया है bsp pharmacy की ऑफिशियल वेबसाइट और bsp pharmacy का एप्लीकेशन, जो अभी एंड्रॉयड में अवेलेबल है। और अगर जो किसी को आईफोन में भी उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तो आप लोग नीचे हेल्प एंड सपोर्ट टीम का नंबर दिया हुआ है, तो आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। बी फार्मा डी फार्मा के पेड कोर्सेज कंप्लीटली अवेलेबल है bsp pharmacy की वेबसाइट पर और एप्लीकेशन के ऊपर, तो आप लोग जाइए, जस्ट ऐप डाउनलोड कीजिए, अदरवाइज आप डायरेक्टली वेबसाइट से भी कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं। ये न्यू फीचर हम लोगों ने इनबिल्ड करा है, तो आप लोग website B S P pharmacy Google पर अगर जो सर्च करेंगे तो सबसे ऊपर आ जाएगा, क्योंकि bsp pharmacy जैसा कोई नहीं है। आप लोग जा करके कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं। New crash course for B pharma first and third semester students के लिए हाल ही में लॉन्च हुआ है, जाकर के आप ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें ग्यारह दिसंबर से न्यू बैचेस की क्लासेस स्टार्ट होने जा रही है, जहां पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सोल्व कराए जाएंगे, model paper, previous year question paper, one shot marathon classes, ये सारा कंटेंट आपको मिलेगा क्रैश कोर्स के अंदर। तो जस्ट जाइए, ऐप डाउनलोड कीजिए। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हेल्पलाइन नंबर दिया है, आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेटा सोशल मीडिया के सारे के सारे लिंक्स आप लोगों को प्रोवाइड कराए गए हैं, तो आप लोग जा करके वहां पर भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि कि वहां पर भी आप लोगों के लिए नई नई चीजें अपलोड होती रहती है।
वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। टिल then मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। और एग्जाम से रिलेटेड अगर जो आपको कोई भी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप वो कमेंट करके जरूर बताइए, मैं उसके ऊपर जरूर एक वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आऊंगा। और जल्दी ही आप लोगों के इनऑर्गेनिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सॉल्यूशंस भी आप लोगों के लिए लेकर के आऊंगा। मिलते हैं then आप लोगों से नेक्स्ट ऐसे ही वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।